हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Madhyapradesh Weekly Current Affairs यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर 2021 के बारे में, जिसमें हम चर्चा करेंगे 1 से 10 जून 2021 के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए उनके बारे में। दोस्तों, ये वीडियो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। टॉप 40 से ज़्यादा क्वेश्चन लिए गए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, 5 लाख रुपए की वित्तीय सहायता मीडिया कर्मियों को कौन सा राज्य देगा? तो इसका सही ऑप्शन है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ पाँच हजार पाँच लाख की वित्तीय सहायता मीडिया कर्मियों को देगा। दोस्तों, बात आई है छत्तीसगढ़ की, तो चलिए आपको मैप में इसकी लोकेशन और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है छत्तीसगढ़, जो 2000 में मध्यप्रदेश से अलग हुआ था। इसकी स्थापना या गठन 1 नवंबर 2000 को किया गया था। राजधानी नया रायपुर है। जो यहाँ के राज्यपाल हैं वह अनुसुईया उइके हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं जो कांग्रेस से हैं। यहाँ पर राज्यसभा की 5 सीटें और लोकसभा की कुल 11 सीटें हैं। जो यहाँ का यानी राज्य का जो गीत है वह आरपा पैरी के धरो है। यहाँ की जो लैंग्वेज है वह छत्तीसगढ़ी है। यहाँ का जो स्तनपायी या मैमल है वह जंगली भैंस है और पक्षी पहाड़ी मैना है। इसके अलावा जो यहाँ का ट्री है यानी राजकीय ट्री है वह शोरिया रोबस्टा है। तो इतना आपको छत्तीसगढ़ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे असम राइफल के महानिदेशक के रूप में चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रदीप चंदन नायर। हाल ही में इन्हें असम राइफल का महानिदेशक बनाया गया है। दोस्तों, ये असम राइफल के 21वें महानिदेशक होंगे। असम राइफल की स्थापना 1835 में की गई थी और इसका मुख्यालय इम्फाल में है। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के विशेष अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन को हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के विशेष अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब बात आई है डब्ल्यू एच ओ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, डब्ल्यू एच ओ का full form World Health Organization होता है। इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। जो डायरेक्टर जनरल है वह टेड्रोस अधानोम है और हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व दुग्ध दिवस या मिल्क डे कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, प्रत्येक 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, इस दिवस की स्थापना 2001 में यूएन एंड एफएओ, जिसे हम फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं, इन दोनों के द्वारा की गई थी। 2021 में जो इसकी थीम रखी गई है वह environmental nutrition and socio economics, ये थीम रखी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, star gazing the players in my life पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों ये पुस्तक हाल ही में रवि शास्त्री, जो भारतीय मेंस टीम के यानी भारतीय मेंस क्रिकेट टीम के जो कोच हैं रवि शास्त्री, उन्होंने ये बुक लिखी है। तो आपको इस बुक का नाम याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग की तर्ज पर institution for future and transformation GIFT की स्थापना किसने की है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है गोवा। हाल ही में गोवा ने नीति आयोग की तर्ज पर अपने राज्य में इंस्टीट्यूशन फॉर फ्यूचर ट्रांसफॉर्मेशन की स्थापना की है। दोस्तों बात आई है गोवा की, तो चलिए आपको गोवा के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में चर्चा करते हैं और इसको मैप में देखते हैं। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है गोवा की। गोवा के दो जिले हैं, नॉर्थ और ईस्ट गोवा, नॉर्थ और साउथ गोवा। बात करते हैं इसकी स्थापना की तो 30 मई उन्नीस सौ सतासी को स्थापना की गई थी। राजधानी पणजी है, जो राज्यपाल है वह सत्यपाल मलिक हैं, सीएम प्रमोद सावंत है। राज्यसभा की एक और लोकसभा की दो सीटें हैं गोवा में। बात करें नेशनल पार्क की तो महावीर, कैटी जाओ और सलीम अली, ये तीनों गोवा में नेशनल पार्क हैं। यहाँ का जो फेमस डांस है वह कुंभी है और यहाँ की जो सबसे बड़ी नदी है यानी गोवा की सबसे बड़ी नदी जुआरी है। तो आपको इतना इनके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 एनीमिया मुक्त अभियान में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। 2020 में एनीमिया मुक्त अभियान में मध्यप्रदेश पहले स्थान पर रहा है। आपको बता दें 2019 में भी एमपी एनीमिया मुक्त में पहले स्थान पर रखा रहा था। बात आइए मैप मध्यप्रदेश की, तो चलिए आपको मैप में इसके बारे में दिखा दें। ये लोकेशन आप देख पा रहे हो, ये ब्रॉड मैप है मध्यप्रदेश का। चलिए बात करते हैं इसके गठन की। एक नंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसका गठन हुआ था। राजधानी भोपाल है, जो वर्तमान में राज्यपाल है मंगूभाई सी पटेल है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है, जो भाजपा से हैं। विधानमंडल की 230, राज्यसभा की 11 है और लोकसभा की कुल 29 सीटें हैं। बात करते हैं यहाँ के पुरस्कार की तो कालिदास शिखर सम्मान, तानसेन सम्मान, लता मंगेशकर पुरस्कार, शरद जोशी पुरस्कार, कुमार गंधर्व पुरस्कार ये दिए जाते हैं मध्यप्रदेश में। बांधवगढ़, कान्हा, केसली, माधव, पेंच, पन्ना, सतपुड़ा और वन विहार ये उद्यान हैं मध्यप्रदेश में। जलप्रपात की बात की जाए तो चचाई, बहुटी, धुआंधार, कपिलधारा और दुग्धधारा ये जलप्रपात हैं मध्यप्रदेश में। वहीं अगर बात की बांध की बात की जाए तो बरगी, राजघाट, बाणसागर, तवा, गांधी सागर और वारणा ये बांध है मध्यप्रदेश में। तो आपको इन सभी के बारे में इतना याद रखना है, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। इजराइल के नए राष्ट्रपति हाल ही में किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इसाक हर्जोग को। इसाक हर्जोग को हाल ही में इजराइल का नया राष्ट्रपति चुना गया है। दोस्तों बात आई है इजराइल की, चलिए मैप में इसके बारे में जानते हैं। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है इजराइल की। इजराइल की राजधानी जेरूसलम है। यहाँ के जो राष्ट्रपति हाल ही में जो बनाए गए इसाक हर्जोग हैं और हाल ही में यहाँ पर प्रधानमंत्री भी बनाए गए, इनका नाम नेफ्ताली बेनेट है और करेंसी न्यू शेकेल है। तो इतना आपको इजराइल के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राज्य कृषि का डिजिटल सर्वेक्षण कराएगा? तो दोस्तों कृषि का डिजिटल सर्वेक्षण कराने वाला राज्य बन चुका है तेलंगाना। तेलंगाना कृषि का डिजिटल सर्वेक्षण कराएगा। आपको बता दें 27 गांव में पायलट प्रोजेक्ट के लिए चुना गया है तेलंगाना को। चलिए दोस्तों बात आई है तेलंगाना की, तो चलिए आपको मैप में इसकी लोकेशन दिखा देते हैं। ये लोकेशन आप देख पा रहे होंगे तेलंगाना राज्य की है। राजकीय जो गान है वह जया जया वे तेलंगाना जननी जय कृष्णम यहाँ का राजकीय गान है। गठन 2 जून 2014 को किया गया था। राजधानी हैदराबाद है। यहाँ के जो राज्यपाल हैं वह तमिलिसाई सुंदरराजन साउंडराजनी सुंदरराजन है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव हैं। यहाँ का जो पक्षी है वह भारतीय रोलर है। फूल सेना अरली कथता है और वृक्ष प्रोसोपिस सिनारिया यहाँ का वृक्ष है। तो इतना आपको तेलंगाना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में हाल ही में कौन सी मछली की प्रजाति को बाहर किया गया है? तो दोस्तों आईयूसीएन की रेड लिस्ट से हाल ही में महाशीर मछली को बाहर किया गया है। दोस्तों आपको बता दें यह मध्यप्रदेश की राजकीय मछली है जो 2011 में राजकीय मछली का दर्जा दिया गया था। 28% मध्यप्रदेश में नर्मदा नदी में महाशीर मछली पाई जाती है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट से हाल ही में इसे बाहर किया गया है क्योंकि अब ये सुरक्षित है। नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा कितने उड़ान प्रशिक्षण अकेडमी स्थापित की जाएंगी? तो इसका सही ऑप्शन है 8। नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा 8 प्रशिक्षण अकेडमी स्थापित की जाएंगी। मध्यप्रदेश का खजुराहो भी इसमें शामिल है। पेनबियो नामक कोविड नाइन्टीन एंटीजन किट किसके द्वारा मंजूरी दी गई है? तो दोस्तों आईसीएमआर ने हाल ही में इस पेनीवियो जो कोविड नाइन्टीन एंटीजन किट है इसकी हाल ही में मंजूरी दी है। दोस्तों आपको बता दें ये सेकंड स्वदेशी किट है। इससे पहले जो स्वदेशी किट थी वह कोविसेल्फ थी और इसके बाद ये पेनबियो कोविड नाइन्टीन एंटीजन किट बनाई गई है भारत में। रंजीत सिंह दिसले को हाल ही में किस बैंक का सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है विश्व बैंक में, यानी वर्ल्ड बैंक में रंजीत सिंह दिसले को हाल ही में सलाहकार नियुक्त किया गया है। आपको बता दें टोटल 12 सलाहकार इस बैंक में रखे जाते हैं, जिनमें से रंजीत सिंह दसाले भी एक हैं। ये 2024 तक इस पद पर रहेंगे। दोस्तों बात आई है वर्ल्ड बैंक की, तो चलिए आपको बता दें वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में की गई थी। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और इसके जो प्रेसिडेंट है वह है डेविड मालपास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अनिरुद्ध जगन्नाथ का निधन हुआ, ये किस देश के? दोस्तों यहाँ पर राष्ट्रपति नहीं प्रधानमंत्री है, तो अनिरुद्ध जगन्नाथ किस देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं? तो इसका सही ऑप्शन है मॉरिशस। अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशस के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। आपको बता दें 2019 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रत्येक 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इस दिवस की शुरुआत 1974 में की गई थी। 2021 में जो इसकी थीम रखी गई है वह इकोसिस्टम रेस्टोरेशन 2021 में रखी गई और 2020 में जो थीम थी वह सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी ये थीम थी। तो आपको इतना पर्यावरण दिवस के बारे में याद रखना है। मध्यप्रदेश के किस जिले में ज्वालामुखी से तालाब बना हुआ है? जिसका सही ऑप्शन है सागर। मध्यप्रदेश के सागर जिले में ज्वालामुखी से तालाब बना हुआ है। आपको बता दें ये जो तालाब है वह नीलकंठेश्वर गणराज मंदिर के पास बना हुआ है। इसका जो निर्माण है यानी ये तालाब पहले बन चुका था, फिर इसका जो जीर्णोद्धार है वह राजा नाहर सिंह जो गोंडवाना शासक थे 15वीं शताब्दी में इनके द्वारा कराया गया था। दोस्तों बात आई है सागर की, तो चलिए आपको मैप में सागर के लोकेशन के बारे में बताते हैं। मैप में ये देख पा रहे होंगे, ये आप सागर को देख पा रहे होंगे। मध्यप्रदेश और साथ ही भारत का हृदय भी कहा जाता है सागर को। मध्यप्रदेश के प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरण में देखने को मिलता है। नापतोल प्रशिक्षण संस्थान और स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स की स्थापना सागर में की गई। मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य है। बीना तहसील में ऑयल रिफाइनरी ओमान की सहायता से लगाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक योजना के अनुसार नौसेना में कितनी पनडुब्बी शामिल की जाएंगी? तो दोस्तों योजना के अनुसार कुल 6 पनडुब्बी भारतीय नौसेना में शामिल की जाएंगी। वर्तमान में इनकी संख्या 15 है, 6 और इसमें शामिल की जाएंगी। इस प्रोजेक्ट की जो लागत है वह 43,000 करोड़ रुपए बताई जा रही है। बिल्डिंग परमिशन हेतु पेड़ लगाना किस राज्य ने अनिवार्य किया है? तो दोस्तों ऐसा करने वाला हमारा प्रिय मध्यप्रदेश है। आपको अगर बिल्डिंग के लिए परमिशन लेना है तो उसके लिए आपको पेड़ लगाने होंगे, ऐसा हाल ही में मध्यप्रदेश के जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं उनके द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा बिम्स्टेक दिवस मनाया गया है? दोस्तों हाल ही में 24वां बिम्स्टेक दिवस मनाया गया है। आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा बिम्स्टेक दिवस की सभी को बधाई दी गई है। बात करते हैं बिम्स्टेक की, आपको बता दें इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economics इसका फुल फॉर्म होता है। इसका जो सेक्रेटेरिएट है वह ढाका में है। ढाका जैसा कि आप जानते हैं बांग्लादेश में है। इसका जो, जो 2021 में जो चेयरमैन कर रहा है वह भूटान है। 2018 में इसको चेयरमैन करने वाला श्रीलंका था। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, इसमें जो देश हैं उनके बारे में भी बता दें तो बांग्लादेश, इंडिया, भूटान, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड, ये सभी देश हैं बिम्स्टेक के अंदर, पाकिस्तान को छोड़कर। तो इतना आपको बिम्स्टेक के बारे में याद रखना है।
यूनटैब योजना हाल ही में किसके द्वारा और कहां लॉन्च की गई है? तो दोस्तों यूनटैब योजना हाल ही में लद्दाख में लॉन्च की गई है। दोस्तों इसका पहला चरण 9 से 12 तक के बच्चों को लैपटॉप वितरण करना है और इसकी जो कुल लैपटॉप की कीमत या जो लैपटॉप बांटे जाएंगे वह है 12,300 लैपटॉप लद्दाख में बांटे जाएंगे। तो इसका सही ऑप्शन बन जाता है लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीबीएसई 2020-21 सेशन सत्र में किसके सहयोग से छात्रों को कोडिंग फॉर डाटा विज्ञान का पाठ्यक्रम जोड़ा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट। यानी सीबीएसई बोर्ड में 2020 और 21 के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने मिलकर कोडिंग फॉर डाटा विज्ञान के लिए ये पाठ्यक्रम जोड़ा है। आपको बता दें सीबीएसई का गठन जो है वह 3 नवंबर उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। इसके अध्यक्ष मनोज आहूजा हैं और सीबीएसई का जो हेडक्वार्टर है या मुख्यालय है वह दिल्ली में है। चलिए बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट की। आपको बता दें माइक्रोसॉफ्ट का फॉर्मेशन 4 अप्रैल 1975 में किया गया था। वर्तमान में जो सीईओ हैं वह सत्या नडेला हैं और हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है। आपको बता दें ये जो इनिशिएटिव लाया गया है 2020-21 के सेशन के लिए, यह नई शिक्षा नीति के तहत लॉन्च किया गया है। 2025 तक पेट्रोल डीजल में कितने प्रतिशत एथेनॉल मिलाया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 20%, 20% एथेनॉल 2025 तक मिलाया जाएगा, ऐसा प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा कहा गया है। 3 से 17 साल के बच्चों को कोविड नाइन्टीन टीका देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो इसका सही ऑप्शन है चीन। चीन दुनिया में पहला ऐसा देश बन गया है जिसने 3 से 17 साल के बच्चों को कोविड नाइन्टीन का टीका लगाया है। वैसे आपको बता दें यूएस और यूके ने 12 से 17 साल के जो बच्चे थे उनके लिए टीका बनाया था, लेकिन ये जो चीन ने टीका बनाया है वह 3 से 17 साल के बच्चों के लिए बनाया है। आपको बता दें सिनोवैक बायोटेक के द्वारा यह टीका बनाया गया है। बात आई है चाइना की, तो आपको मैप में ये लोकेशन देख पा रहे होंगे, ये चीन है। चीन की राजधानी बीजिंग है। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वह शी जिनपिंग हैं और मुद्रा। भारत की पहली इलेक्ट्रिक सिटी किस राज्य में बनाई गई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है गुजरात। गुजरात के केवड़िया में देश की पहली इलेक्ट्रिक सिटी बनाई जा रही है। आपको बता दें नर्मदा जिला जो गुजरात में है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के आसपास की सभी जगह में ई व्हीकल शुरू किए जाएंगे और इसी जगह को नाम केवड़िया है और इसे पूरी तरह से इलेक्ट्रिक सिटी बनाया जाएगा और ये देश की पहली इलेक्ट्रिक सिटी बन जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पर्यावरण रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों पर्यावरण रिपोर्ट 2021 में भारत का 117वां स्थान है। आपको बता दें centre for science and environment के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें भारत को 117वें स्थान पर रखा गया है।
किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 80 एकड़ में एक ऑक्सीजन वन बनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है हरियाणा। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने 80 एकड़ में एक ऑक्सी वन बनाने की पेशकश की है। आपको बता दें इस योजना में 10 प्रकार के वन शामिल किए जाएंगे, जिसमें औषधीय, इसके अलावा त्वचा से संबंधित जितने भी पेड़ पौधे होते हैं या जो भी औषधीय पौधे होते हैं उनको लगाया जाएगा इस 80 एकड़ की जमीन में, और इसको ऑक्सी वन का नाम दिया गया है। निम्न में से कौन सा असम का छठवां राष्ट्रीय उद्यान बना है? तो दोस्तों आपको बता दें रायमन वन रिजर्व, यहाँ पर रहीमन नहीं रायमन, रायमन जो वन रिजर्व है इसे असम का छठवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है। किस शहर में ऐसा है बनाया जा रहा है जहां शार्क और व्हेल दिखने को मिलेगी? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में दोस्तों ऐसा पार्क बनाया जा रहा है जहां पर शार्क और व्हेल आपको देखने को मिलेगी। आपको बता दें देश का ऐसा पहला जू होगा जो इस तरह से शार्क और व्हेल को ओपनली दिखाया जाएगा। 50 एकड़ में एक्वेरियम बनाया जाएगा और 100 से ज्यादा प्रजाति की मछलियां इंदौर में रखी जाएंगी इस जू में। दोस्तों ये जू खास करके मछलियों के लिए बनाया जा रहा है। बात आई है इंदौर की, तो आपको मैप में इसकी लोकेशन के बारे में बता देते हैं। दोस्तों देख पा रहे होंगे ये लोकेशन इंदौर की है। इंदौर को मध्यप्रदेश की आर्थिक और मिनी मुंबई के नाम से जाना जाता है। मध्यप्रदेश की प्रथम मौसम वेधशाला और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र भी स्थापित किया गया है। इंदौर में लेजर किरण परमाणु ऊर्जा संस्थान भी स्थित है। मध्यप्रदेश राज्य आयोग और वित्त आयोग यहीं पर स्थित है। भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली महू इंदौर में ही है। सर्वप्रथम पुलिस कमिश्नर प्रणाली मध्यप्रदेश में इंदौर में ही लागू की गई थी। तो इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। हाल ही में एस जयशंकर किस देश की विदेश यात्रा पर गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है कतर। हाल ही में जो हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर है वह कतर की विदेश यात्रा पर गए हुए हैं। दोस्तों आपको बता दें पहली यात्रा है इनकी यह 2021 में कतर के लिए। हाल ही में किसे नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अनूप चंद्र पांडे। हाल ही में अनूप चंद्र पांडे को नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। तो इसका सही ऑप्शन है अनूप चंद्र पांडे। दोस्तों आपको बता दें मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं वर्तमान में वह सुशील चंद्र हैं और जो इन्होंने जिसकी जगह ली है वह सुनील अरोड़ा थे। पहले चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे हो गए और दूसरे जो चुनाव आयुक्त हैं वह राजीव कुमार हैं। तो इन तीनों के बारे में आपको याद रखना है। जो मुख्य चुनाव आयुक्त हुए वह सुशील चंद्र हो गए और अनूप चंद्र और राजीव कुमार ये दोनों चुनाव आयुक्त हो गए।
केंद्र ने धान पर कितने रुपए की एमएसपी बढ़ाई है? तो दोस्तों हाल ही में केंद्र के द्वारा बहत्तर रुपए की एमएसपी धान पर बढ़ाई गई है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाता है सी, बहत्तर रुपए प्रति क्विंटल। दोस्तों आपको बता दें वर्तमान में जो कृषि मंत्री हैं वह नरेंद्र सिंह तोमर हैं, जो मध्यप्रदेश की मुरैना से सांसद हैं। दोस्तों अब जो नया रेट आता है धान का वह बाईस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल बन जाता है। चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है हरियाणा। हरियाणा चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी करेगा। दोस्तों आपको बता दें 18 साल तक के खिलाड़ियों को मौका इस खेलो इंडिया यूथ गेम्स में मिल, मिलता है। पांच नए खेल 2021 में शामिल किए गए हैं, जिसमें मलखंब, योगासन, कातका, थांगटा और जलीकट्टू, ये चारों पांचों खेलों को ऐड किया गया है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में रहने वाले सबसे बेहतर शहरों में पहले स्थान पर कौन है? तो दोस्तों ऑकलैंड दुनिया के सबसे ज़्यादा अच्छे और बेहतर रहने वाले स्थानों में ऑकलैंड शहर का नाम आता है, जो आपको न्यूजीलैंड में देखने को मिलेगा। इसके बाद जापान का ओसाका है और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया का एलियार्ड है। ये तीन वन टू थ्री रैंक पर स्थित हैं। वहीं अगर बात की जाए सर्वाधिक टॉप टेन जो शहर है वह ऑस्ट्रेलिया के हैं। और अगर भारत की बात की जाए तो दोस्तों इसमें दिल्ली का रैंक शायद पैंतीस बताया गया है, जो कंफर्म आप कर लेना एक बार, ये मुझे याद नहीं है दिल्ली का कितनी रैंक बताई गई है, लेकिन पहले स्थान पर ऑकलैंड है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की मध्यप्रदेश के जून के एक से दस के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए हैं उसके बारे में। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए जिसका नाम स्टडी यूनिवर्स है। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप इस कोई भी क्वेरी है तो आप इस जीमेल आईडी पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार, हैव अ नाइस डे।